अब फ्रेंट्स हम यह देखते हैं दी एफ प्लस माइनस जी हो तो उस कंडिस्टन हम किस तरह से निगा लेंगे एफ टैस जी प्लस माइनस जी डैस सी तो पहले इसको प्रूब करते हैं कि फंक्षन एफ और ड्रोट डैसे ब्लोंस टू ए भी सो क्या हमारे पास जो डेफिनेशन नहीं उसमर्ण लिया तो कि फंक्षन एफ और ट्रिय है वह डिपने जी तो पहले से फरीर और यह विदिश्भाण जी जाह पर इए भी से हैं मारे पास दैन मिट आशेट्च कि तो ऑ fx minus fc upon x minus c वराबर f dash c यह हमार पार सिस्मिल डिप्रेशिएं की डिफिनिशन थी लिमिट x तो fx minus fc upon x minus c वराबर f dash c and gg के लिए हमार का लिखिएंगे हम limit x tends to c gx minus gc upon x minus c वराबर g dash c अब friends deep f plus minus g बराबर इसको क्या लिखिएंगे हैं limit x tends to g f plus minus g वर यह जो function है x कोछ function है f plus minus g x minus f plus minus gc x minus c तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं इसको fx plus minus gx इसको simply and fc plus minus gc x minus c यहां नीचे हैं यहां से हम इसको क्या लिख सकते हैं तो यहां से fx minus fc यह नहीं रहेगा sorry fx minus xc plus minus gx रहेगा plus minus gx minus gc तो यहां से ही होगा limit x tends to c fx minus fc upon x minus c plus minus limit x tends to c gx minus gc upon x minus c तो यह हमारे पास क्या आता है f dash c और यह क्या आता है g dash c तो f dash c बराबर plus minus sorry f plus minus g differential of x बराबर c बराबर f dash c plus minus g dash c यहांने कि हमारे पास जो फोर्मूला है वो आ गया है हमारे पास f plus g अगर plus sign हो derivative निकाल रहा हो तो d of f plus d of g at c पे यह इसको लिख सकते हैं f dash c plus g dash c और अगर इसमें minus का sign हो f minus g c तो यह हमारे पास f dash c minus g dash c simply इस तरह से हो जाएगा यह